अच्छा लग रहा है समय अंत्राल के बाद ऐसे देखके और हम लोग मिलना है जी जी सर कुछ ही है हमारे बच्चे हैं अभी थोड़े देर में और बाकी लोग भी जॉइन कर लेंगे हम लोग का जो विशह है जैसा आपने नर्गत किया था मैंने इने बता दिया था योग सुत्र विशह है आज हम लोग अपनी परिशर्चा जारी किये हुए तो सर एक बार आपको मैं स्पोटलाइट कर देता हूं आप शुरू करें सर ठीक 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 हुआ है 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 कि नमस्कार आप सभी का स्वागत है हार्दे का विनन्दम है आज की इस योग अक्षा में आप लोगों में से जो लोग भी जुड़ चुके हैं उससे मैं थोड़ा सा दोशायर्मेट बाचीत करना चाहता हूं उसके बार फिर क्लास प्रारम करेंगे सबसे पहले तो यह है कि आप लोग नेट के तयारी कर रहे हैं तो पीजी कर ही चुके होंगे क्या क्या तयारी कर लिए और इधावक चुकी योग शूत्र जो इसी नेट का जो स्लेवस है उस चुकी जीज़ुक। एक पेपर है जिसमें योगसूत्र के कांसेट का उलेग किया गया है और टोटल दस उनिट है उन में से किस पॉइंट पर आप पढ़ना चाहते हैं चुकि एक क्लास है और एक क्लास लगभग मुझे को लगता है कि 40-50 मेर तो चलेगी उसमें किसी एक या दो टॉपिक को ही डि पर पक्ता है उसमें जिस बिशे पर आपके हो इस पर चर्चा गली आगे तरपनाम कराम सर मैं इच्छा पुंडी सर मुझे न धर्म में समाधी में कंप्यूजन है जब अच्छा और धर्में एक समाधी तो किलियर हो जाए धर्में समाधी जश्ट कईवली की अवस्का की ब प्रग्यात समाधी के बाद कईवली से जश्ट पहले की स्थिति आती है उधर में एक समाधी है उसके विम चर्चा कर लेंगे वो ज़्यादा समय ने लिए योगसूत्र की चर्चा इसलिए सबी लोग योगसूत्र सामने रखेंगे इसके अलावा चलिए ठीक है क्वेश्टन असर की तरह सही लें ज़्यादा अच्छा योगसूत्र खोली है और फिद्या ये चोथ्याद्या आगे कैवल्लपाद कि टोटाल इसमें चोथिस सूत्र हैं उसमें सूत्र संक्राइब प्राशंच्छा ने अधर्म एक समाधिका उल्लेग किया गया और फ्वंटी नाइन के बाद अब दोटी सूत्र और चोथिसी टूटल सूत्र हैं इसमें देखें ट्वंटीनाइन सूत्र क्या है प्रासंच्छा ने अब के कुसीदस सर्वता विवेक ख्यातिर धर्ममेगा सबसे पहले इसमें विवेक ख्यात को देखेंगे चोटी धर्ममेक समाधि विवेक ख्याति की अवर्था के बाद उत्पन्नों की जब आप विवेक ख्याति समझ जाएंगे तो धर्ममेक समाधि को समझना बहुत ही सर्वता है विवेक ख्याति किसे कहते हैं शुरू में जब योग सूत्र शुरू होता है और महारिश्प पतंजली योग की परिभासा वाताते हैं तो क्या कहते हैं योगस, चित, बृत्ति, निरोधा, चित की बृत्तियों का निरोध योग है, बृत्तिया कितनी हैं, तो कहते हैं बृत्तया, पंचितया, अक्लिष्टा, अक्लिष्टा, जो पांच परकार की बृत्तियां हैं, प्रमाण भी पर्रे विकल्बने द्रस्त मती, यह पांचों व्रत्य किल पर रूकरिफिव टेंट कःला रिई साथ यह क्लिश्त होती हैं और पर क्लिश्ट होती है जब यह व्रत्य को योग कि और ले जाने की आरा-खल नीज दोन एक आन ॐ यह व्रत्य कि अन कि मि हग आने के थैसे शारती प्रकार का ज्यान होता है वेत्य को सामसित अरे इन समस्थ ज्यान को ही वेद्द फ्रकार में बाठा गया है लेकिन मुख्यता उसके दो ही सुभाव कहें एकक्लिष्ट और एकक्लिष्ट और मुख्य रूफ से जो क्लिश्ट बृत्ती है उसी का नाम है विवेद्छ्या। मैं कि इस प्रट्वी की जो डिफैनेशन नहीं ले गी यह डिफैनेशन आपको GOOD कुंछ rozp मिलेगी ज्यान भीच्चु के जोग्वारतिक में मिलेगी और वो क्या है वो मैं आपको बता रहा है प्रकित पुरुस को अभेद रूप से जानना क्लिष्ट ब्रत्ति है और यही अविद्या है यानि वह नालेज वह ग्यान वह अनुभव जिसमें आओ प्रकित और पुरुस दोनों को अभेद कर देते अभेद मतलब कोई बेदने मिक्स क प्रकित के धर्मों को पुरुस के धर्म समझेने लगते हैं और पुरुस के धर्मों को प्रकित के धर्म समझे उनको मिक्स कर रहे हैं तो यह जो तज्ञान होता है तो इस तरह के ज्ञान को क्या कहते हैं क्लिष्ट ब्रत्ति कहते हैं और प्रकित पूरुस भेद ज्ञान की जो अवस्था है वह अवस्था कहलाती है अक्लिष्ट ब्रत्ति उसी का नाम विवेख्याती बिवेख्याती बराबर अक्लिष्ट ब्र प्रति बराबर प्रकित पुरुस भेद ज्यार ठीक है अच्छा जो कॉस्टन हो वो आप नोट करते चलिएगा अब इसी एक प्रहण में मैं योग सूत्र का बड़ा सलेबस ले रहा हूं आपको इसमें ढे सारे सलेबस के पॉइंट्स के लिए रहा है विवेक ख्यात को समझन अब ये प्रकित पुरुस भेद ज्यान विवेक ख्याती है तो किसी भी चीज का भेद आप कैसे पता करते हैं अगर माना आप से कहा जाए कि किता पैन और पैंसिल में भेद लिखी भेद बताई है और आप पैन और पैंसिल दोनों को नहीं जानते हैं तो सबसे पहले आपक निकल आयाएगा चिपन किसे कहते हैं और पैंसिल किसे कहते हैं और वाटीज डिफ्रेंसेज बिटून बोथ इन दोनों में डिफ्रेंस यही करते हैं ना पुछ आ रहे ही क्या दो बाते कर रहे हैं अन्मूट करके मूट कर लिए पट नो दो है तो इसी प्रकार प्रकित और पुरुस दोनों का अगर भेत ज्यान आपको जानना है तो सबसे पहले आपको प्रकित को जानना पड़ेगा फिर पुरुस को जानना पड़ेगा और दोनों जब जाणने की प्रक्रिया ही पूरी他 Luther sociale गयाँ कब होगा है जानने की अलग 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 तब ऑग्यां यूद्ध का दो जानने के लिए सबसे पहले समाध की स्टेज में पहुचना है जाने की कि इस अश्टरितक निर्मल हो जाए इस अश्टर तक सुध हो जाए कि उसमें चित जानने की योगिता उतपनुक्ती तो उसके पहले की जो प्रक्रिया है वो यम्यम से या चितपृषादन से या अस्टांग योग से और बहुत सारे साधन प्रधमपाद में बताएंगे उन सभी अभ्याज के द्वारा चित्त को निर्मल किया जाए ठीक है ना और निर्मल करने के बाद अब वह इस्तिति आ जाए जिस इस्तिति को प्रथमपाद में बताया जाया है श्रीन ब्रत्तेरभ जातस्यो मडे ग्रहन ग्रहेश तत तस्थत जनता समापत्ति यह सूत्र है यह समापत्ति का मतलब क्या है यह समापत्ति और समाधी में वेद भी आता है यह आपके नटके सलेबस सुन भी उसको भी समझ लिए समापत्ति उस अवस्था को कहते हैं जहां पर चित की सभी व्रत्तियां चीवन हो गई और चित स्भटिक समाण के छिवन भृत्तेर अविजात्त स्यो मने ग्रहानक रहे यह सु तत तस्थत जनता समापत्ति इस्पटिक मणी के समाण चित नटके नटके वड़ हो गया और दूसरी तरफ रख दीजी आप लाल पूल को रख दीजिए तो इस्पटिक मणी किस कलर का हो जाएगा लाल उसको अटा दीजे पीला रख दीजे तो कैसा हो जाएगा उसका अपना कोई स्वभाव कोई कलर कोई रंग नहीं उसके सामने जो आभासत होगा वैसे ही हो जाएगा यह योगिता है यह एलैजयर्जबिल्टी है चित को जानने और सारी प्रकित को जानने इस stage तक, जब तक चित नहीं आयेगा, तब तक कि अन्नी अभ्यास किया जाते हैं, जो योग के अभ्यास कहलाते हैं, लेकिन इस stage के आने के बाद, आप जा करके, यहाँ stage आ गई कि जिस पर ध्यान किया जाएगा, ज्यान लगने के बाद, जब समाधी में चित पहुचेगा, तो जो विषय पे ध्यान किया गया है, उस विषय का, उस विषय के अनुसार चित आभासित होने लगेगा, चित उस आकार में आकारित हो जाएगा, और पुरुस को, यानी पुरुस कोन है, जिसको ग्यान हो रहा है, जो नूवर है, जो जानता है, जो जानने वाला है, जो ग् सुत्र हो गया अब 42 में भी समापत्ति को बताया गया तो जिस पर विशे जिस विशे पर लगाया जाएगा मन को और विशे के अधार पर चित एक आग्रित होगा और एक आग्रित होने के बाद समाध्य प्रवेश करेगा तो पहली जो समाध्य होगी जिसका नाम है साबितर्क और यहाँ बितर्क समाध्य का भेद है तो बितर्क समाध्य का जो यह पहला भेद है साबितर्क इसे समापत्ति कहा गया है और समापत्ति की विशेष्टा बताई गई है इस अवस्था में जब जिस विषय पर ध्यान किया जाए, जिस विषय पर समाथ लगाई जाए, ये चित्व को एकाग्रिप किया जाए, उस विषय का जब ज्यान, सब्द अर्थ इन विविद सब्द अर्थ ज्यान इन विविद विकलपों से युग्दों होता है तो वही समापत्ति कहलाती है अब यहां से ज्म घ्यान की प्रकिश होगे। किसको जानना है रोत को पराखित के कितने च्तत्तु हैं, 4 सबसे सुख्षम उसका एक नाम अभ्यक्त है अनुमान प्रमान के द्वारा वह अनुगम जन्रूप नहीं उससे डव्लाप्मेंट होते हुए सबसे इस्थूल है यहांन होता थे परद्थिबी नहीं है तो जानने की प्रतिवी से सुभूप। पहला ध्यान प्रतिवी पे लगेगा। प्रतिवी के बाद दूसरा तक तो कौन सा होगा। प्रतिवी से सुभूप। जल। जल के बाद अगनी। अगनी के बाद वायू। वायू के बाद आकाश। और इसी क्रम से फिर कर्मेंद्रि इसी बात को देखिए क्या कहा गया है उसके उपर की जो समाधि थी उसमें इस्थूल का हुआ फिर आगे सुच्म का और सुच्म से लेके कर्याद को परकीट को परकीट की नाम नाम लिंग् मतलब किसका पूइलिंग इसलिए परकीटको निति कहा जाता तो इसी प्रकार पहले स्थूल विशयो का ज्ञान होता है और सुक्ष विशय से लेकर के फिर आलिम्यानिक प्रदिपिक्य तत्यों का ज्ञान होता है उसी आढ़हार पर समाधी का डिवीजन गिया गया है कि यह सब क्या है इसको आप एक दूसरी तरह समज सकते हैं मैं समझाने के के लिए सरल करने के लिए दूसरा एक उदा हड़े रहा है माली आपने पीजी किया योग में योग में कहीं से पीजी क्या होगा अब वो पीजी करके पाठी क्रम्स है एक स्लेबस और उस पूरे स्लेबस को क्रम वार सरलता से कठीनता की ओर पेपर के क्रम में चार पुड़े में डिवाइट कर दिया गया आपने पहले समेश्टर में कुछ पढ़ा और एक्जाम दिया पास हो गया पिर तीसरे समेश्टर में पढ़ा और पिर चौतरे समेश्टर पढ़ा और आपका पीजी कोर्स कंप्लेट हो प्रकित को जानने के लिए पुरा सलेबस है और वह सलेबस अब्यक्त यानिकी प्रकित प्रतिवी तक तो है और जानने की प्रतिवी से ही शुरू होगी जैसे आप पीजी में पढ़े तो ऐसा थोड़े है कि जो है पहले आप डिजाटेशन कर लें और बार में जाकर के रिफर्च मत्रिलोजी पढ़ें ऐसा तो हुआ नहीं होगा पहले फाउंडेशन आप योग का पर पर रहा होगा और फिजियोलोजी एनाटमी रही होगी और ऐ तो टेक्स्ट पढ़े होंगे थिर उसके बाद थरेपी कैसे कि जाती है ये पढ़ा हो गा तो इसी क्रम से किया होगा ठीक यही नियम योग सुत्र में भी इस्टब्लिस किया लिए है तो प्रकित के चो विशोलट अग्यान क्रम सांस समाधियों में होता है और उसके बाद इन सब समाधियों को सभी समाधि कहा गया है क्योंकि इसमें जो पंचक्लेस है क्योंकि में समस्या पंचक्लेस की ही है तो यह पंचक्लेस के सब बीज, जो क्लेसों के बीज, जो मुखिता पंचक्लेसों का जो मदर है, जो जनिनी है, जो अरहार सिला है, वो है अबिद्या, वह फिर है निर्विचार वैसाद अरद्यम, निर्विचार वैसाद अरद्य अध्यात प्रसादा, सबसे लाज की जो समाधी है वितर्क विचार अननन्दा अस्मिता और अस्मिता के बाद फिर वितर्क विचार, विचार के दोवेद हैं सविचार और निर्विचार समाधी तक की हैं अध्यात प्रसाद बुद्धी की वहावस्था चित की वहावस्था चुकि चित का एक component है यह 24 तत्य है उसमें चित तो है नहीं लेकिन योग सूत्र का पूरा concept चित पे चल ला है तो चित क्या है मन बुद्धियों रहेंगा इन तीनों का जो संयुक्त सुरूप है उसे ही चित का है तो निर्विचार समाधी की परिकूरता के बाद अध्यात प्रसाद के प्राप्ति होती है अध्यात प्रसाद का मतलब बुद्धि का इतना निर्मल हो कि उसमें यथार्थ ज्यान का प्रादुरुभाव होने लगी और इसके बाद अध्यात प्रसाद के बाद रितंभरा प्रज्या का प्रादुरुभाव होता है रितंभरा तत्र प्रज्या रितंभरा रित माने होता है सत्य और प्रज्या माने बुद्धि तो जो बुद्ध सत्ति से भार जाती गुद्धी सत्ति सूतर संक्या पूटियन यह जो होता है यह जो सुनने वाला ग्यान होता है जो आत्पुरूस का ग्यान होता है या जो आप उपनिशिदों में पढ़ लेते हैं जैसे आप योगसूतर पढ़ ले हैं और योगसूतर से आपको ग्यान हो रहा है क्या ग्यान हो रहा है कि प्रकित की यह धर्म है पुरूस की यह धर्म है पुरूस ज्याता है पुरूस चैत यह जो अनुमान से ज्ञान होता है जैसे प्रतिभी का ज्ञान सांके दर्शन और योग दर्शन प्रकित है प्रकित नित्य है इस बात को वो सिद्ध करता है अनुमान प्रमान से लेकिन अब जो यह ज्ञान हो रहा है यहां पर यह विलकुल उससे अलग होता है उससे बिल्कुल डिफरेंस इसमें होता है क्यों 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 कि यहां इंद्रिय जनित ग्यान नहीं होता है रजो इंटरी आदया उससे बिल्कुल इग हैं यही अवस्था होती है विबेक ख्राथ की अवस्था यह जो सूत्र संख्या 49 में जिस स्टेज का वर्णन किया गया जिस अवस्था का वर्णन किया गया है इसी अवस्था का नाम है विवेक ज्यात की अवस्था कि यहां निर्विचार समाधी कंवाणन किया गया है इसके पहले सूत्रसंखय bronze समाधी के स्मिट्व का वर्णन सम्प्रज्भ्ञ्याद्भूर्ग की गानद्विचार आनन्दान०ा दा श्मितनू गमाथ संप्रज्भ्याद्बूर्ज्णत αυτ है इन चार समधियों में भेद ज फिर उसके बाद अस्मिता और अनंद समाधि में विद्वानों में मग्भेद है वाचस पत्र मिष्र जिन्हों ने तत्त वैशार्दी लिखा है और विज्ञान विच्चु जिन्हों ने योग वार्तिक लिखा है इन दोनों ने अपने अपने तरकों से यह सिद्ध करने का प यानि कि अस्मिता समाधि में अइंकार का ज्यान होता है तो एक विद्वान कहते हैं नहीं पहले प्रकित के सारे तत्तु का ज्यान हो जाता है और उसके बाद पुरुस तत्तु का ज्यान होता है यहां अभी उतना डीप जाने के ज़िवत नहीं आपका अपना-पना मत है हा आपको इसकालर के तरह से पढ़ लेना चाहिए कि कौन किसका मत है मुख्य रूप से समाधी का जो क्रम बताया गया है वो बितर्क विचार आनांदा समिता नुगमात संपर ग्याता समाधी तो चोथी समाधी अहिंकार को ही पतंजरी ने बताया है असमिता समाधी जहां पर एहिंकार का ज्यान आप इसको आगे बहुत दीप पढ़ेंगे तो यही सिद्ध होगा क्योंकि कोई भी ज्यान चित्त के माध्यम से ही होता है जब तक चित्त में वो बृति फार्म में नहीं आएगा तक तक के पूरुस को इसका ज्यान नहीं हो सकता है और चित्त में ज्यान व्रति के फार्म में आने के लिए अहिंकार सबसे महत्पूर कंपोनेंट है अगर अहिंकार फंसन नहीं करेगा तो चित्त में व्रति नहीं बन सकता है और प्रकित के सारे तत्तों का जब ज उस से लिए नहीं रहता है। इसलिए जब पःत्री तत्त का ग्यान हो जाएगा, तो ऐसे योदी के लिए पढ़ूदान होुने परगा पूरी प्रकृत का आटा हुजाता है तो ऐसे योगी के लिए प्रकित अपना कारी करना बंद कर देती है, यह जब प्रकित रहती है, लेकिन वह प्रकित अन्न के लिए कारी करती है, उस साधर के लिए काम करना बंद कर देती है, क्योंकि प्रकित का उद्देश है, पुरुष को भोग और अपवर्ग पूरा कराना, भोग कैसे कराती है, भ यहां दोनों देश जब पूरे हो जाते हैं तो प्रक्षित अपना काम करना बंद गए अभी देख ले ना यह जो लाट है इसilty में BILL अस्मिता समाध्य में चार का लिए और अनन्त समाध्य में पूर्व स्कार जयान पूर्व अहरकार का यहां होने के बार जैसे ही प्रकृत का पूरा अहंकार का फंसन बंध होगा प्रकित का पूरा फंसन अपने बंद और प्रकित का फंसन जब बंद होगा तो पुरुस को किसी प्रकार का कोई ज्ञान नहीं होगा वहाँ अज्ञान की अवास्था में चला है उसी का नाम है असंप्रग्यात प्रकित पुर्ग्यात में त्यक्समों उस्प्रग्यात में जो संप्रग्यात में आया था उसका निशें अन्हुम्प्यात अब आप अब देखिए सुत्र संख्या 50 का चाह गया है ंसनका प्रतिधी जो यहां पर 49 में जो प्रकित गुरुस भेद ग्यान हुआ था वहाँ भेद ग्यान इतना प्रबल होता है कि उसके संसकार से अनिसारे संसकार का निरोध हो जाता है इसको समझने के लिए दरसल जो चित का मुख्य कांसेप्ट है चित के फंसन का कांसेप्ट वो जब आप समझ लेंगे तो पूरा योग सूतर समझना सरल हो जाएगा मैं दो-चार मिनट में उसको समझने का प्रियास करूँगा दरसल जो चित है उस चित में मुख्य तीन चीज़ें हैं जैसा मैंने पहले भी कहा बुद्धी अहिंकार और मन इन्ही तीनों के मिलने से ही चित फंसन करता है और उसमें ज्यान आता है चित की मुख्य जो विशेष्टाएं है उनमें से प्रमुख दो-तीन विशेष्टाएं मैं आपके सामने रप्तूं ठक रहा हूं उनसे मुख्य कांसेब जो चित का है जो मुख्य उसके फंसन है वो आपको समझ में आ जाएगा उससे आप समाधी और इस सूत्र को समझ सकें जो सूत्र संच्छा 50 में कहा दे है चित की पहली विशेष्टा क्या है एक समय में एक ही ज्यान होता है दूसरा ज्यान नहीं हो सकता है ये चित का कांसेप्ट है और यह मेटकल सैंस में किसी विव्यत्य को एक समय में एक ही ज्यान होगा दो ज्यान नहीं हो सकते है ज्यान हम का सामाने संसारी जो अभी योग को नहीं प्राप्त हुआ है जो जिसको जिसकी समाध्य नहीं लगती है उसको ज्यान कहां से होता है फाइप सेंसरी आरे पांच जो ज्यान इंद्रियां और इन ज्यान इंद्रियों से ज्यान प्राप्त होने के बाद उसकी स्मृतियां मस्तिस इसमिन रहती हैने कि सित्वने रहे हैं और इसमें सारी सार जान जितना प्रकार का आपने कर्म किया है प्रीवियर्स सारी लाइब का मिला पढ़ा करने ओ सब इसमें अधर मतलब चित में हैं उनहीं में से निमीत्थपा करके कुछ पर्टट होता है और कुछ आप सोचके इंटर्पस करके दिमाग में आता है तो चित में हि जो भी ज्टान हो रहा है जो भी ब्रति बन नहीं न नहीं जो भी ज्टान धूराई हूसेए हैं और कोई अस्थान से और चथांूम गॉले स्टोरेज कर रखा है जब चित अंतर मुखी होता यानि जब अंदर की ओर सोंचता है स्टोरेज के बारे में सोंचता है तो इस पांचों से उसका संबंद्ध खतम हो जाता है और जब पांचों में से किसी एक संसरी आरगन के विश्य को लेता है तो जो इस तोरे से उससे भी डिस्कनेक्ट हो जाता है और अन चार संसरी आरगन से भी डिस्कनेक्ट हो इन असंख ब्रत्यों में से चित एक समय में एक ही ब्रत्य से कनेक्ट होता है और जिस समय जिस ब्रत्य से कनेक्ट होता है जिस ब्रत्य का हमें ग्यान होता है उस समय उस ब्रत्य के अत्रित किसी भी ब्रत्य का ग्यान नहीं होता है जब हम देखते हैं तो उस समय हमें न तो सु हो किसी इंद्री का जब हम सुनते हैं कुक्त सुने किलाभा और को इंद्री का ज्याण लिए और और व्यांस के सथे सोशते हैं कि इन्युन से और कि यह कौन अग्धा है कि अगर सेंद्ग करता और आपका नाम क्या है तो फिर तुरंट उसमें आपका नाम पटल पे आ गया ऐसे तो फ्रंट पर नहीं था फिर अचानक उसा आप से पूंच लिया गया इसी कांशेप्ट के आधार पर एक छोटा बच्चा है जो किसी भी अभी उसको कोई ज्यादा ग्यान नहीं है तो जब जैसा होता है और हम आराम से बैठें कुछ भी सौचते रहते हैं कभी किदर जयान जाता है लेकिन अचानक कोई ऐसा जाना जाए चाहे वो सुन के आए, चाहे देख के आए, या सोच के ही आजाए, जो बहुत ही प्रबल हो, तो तुरंत सारे ज्यानों को प्यूर रोक लगा देता है, और उसी का स्थाई कबजा हो जाता है, उधान के लिए जैसे भी अचानक कोई सूच नहीं मिल जाए, आप ही लोगों के बारे में कि आपका जो है वो, एक करोण की लाटरी निकली, अब आप उस समय कुछ और सोच पाएंगे, सारा सब रोक देगा, और ये एक करोण की लाटरी वाली जो ब्रती है, जो ग्यान है, यहाँ भी हो जाए, या अचानक कोई दूफरी तरह की सूचना आ जाए, दुख बात यहाँ कहीं गई है, तजजा संसकारा अंन्य संसकार प्रतबंधी क्यों? क्योंकि सर्थु अनुमान, श्रुत अनुमान प्रज्याब्याम अन्य विषया विशे स्रत्थात, ये जो यथार्त ग्यान हुआ, प्रकितपुरुस भेद ग्यान हुआ इतनी प्रबलता होती ह यह जितने भी अभीतर ग्यान होए थे उनसे बिलकुल अलग होता है बिलकुल विशेश हर्थ वाला होता है आप सिखिए जिंदिगे में पहली बार जिंदिगे का यहां अर्थ एक जीवन नहीं है वो अनंत यात्रा है और उस पूरी यात्रा जिस चाह हमें करके चलते आ रहे आप शुक्त ग्यान हुआ है इसका अपना स्वयम का ग्यान प्रकुत क्या है कुरुष जिसता जो भेद ग्यान हुआ है उस ब्हेद कि इतनी प्रवलता होती है और संसकार उसकी स्मृति हो पहले उसका प्रतक्ष हुआ और प्रतक्ष इंदिर्य प्रतक्ष नहीं था और फिर उसके संस्कार तो उनके संस्कार इतने प्रवल हुए कि वही आगर के अस्थापित हो गए उनकी स्मृति अब नहीं जा रही है वह अब रृत्ति नहीं हट रही है और उसकी व्रत्ति रहने के कारण क्या हुआ अन्निशंसकारों का निरोध्र यह पतायगा और इसी अवस्था का नाम है जो कुट्टी सुत्र में पतायगा इसी अवस्था का नाम है संप्रज्यात समाधिश्ण पहला पहली समाधव यहां पर पूंगे दो कि योग पढ़ा होगा वही दोप्रकार की योग यानि कि दोप्रकार की समाधी होई तो वह पहली समाधी में फिर अगले का आगे कहतें 59 स्मूतर में तश्यापी निरोधा सर्वनिरोधात नेरविज़ा आधी आप यहाँ थे यहाँ उस आपको जो Cape 106 गया आ quello कहा शूत्र शूत्र है उनकी ना इकने पर इसके जो अभी यहाँ तर्श 250 गया को रूप में तो अब आपको यहां पर अस्पष्ठ हो गया कि विवेख्यात किसे कहते हैं प्रकित पुरुस भेद ज्यान कब होता है जब प्रकित का भी ज्यान हो जाए और पुरुस का भी ज्यान हो जाए उसके बाद प्रकित पुरुस भेद ज्यान होता है यह प्रकित पुरुस भेद ज होती है वो क्लिष्ट वृत्तियां उन्हीं क्लिष्ट वृत्तियों में वीच वीच में जो ऐसे कर्म करने का मन करता है कि हमें जोट नहीं बोलना चाहिए हमें नेमित योगा भ्यास करना चाहिए हमें नेमित साधना करना चाहिए हमें नेमित स्वाध्याय करना चाहिए इस त जुटियां आती हैं जिसमें प्रकित पुरुस भेद ज्यान के जगा अभेद ज्यान के ओर हम बढ़ते हैं वो सब घोर कलिष्ट बढ़ती है जैसे जतना ज्यादा हम प्रकित के ओर बढ़ने का मतलब क्या है भातिक वादी की वह हमारा मकान ऐसा होना चाहिए धनसंपता ऐसा होना चाहिए और हमें अपनी पहचान अपने शरीर के माध्यां से कि मेरे पास इतना धन है मेरे पास इतना बड़ा पद है मैं इतने पैसे मेरे पास bank balance की रूप में इस गारी में या इतनी बड़ी गारी में चलता हूं यहां पहुशता हूं इतने लोग मेरे साथ चलते हैं यह सब क्या है यह सब प्रत्वी तर्थ से जुड़े हुए अंगावयों और इनकी ओर जितना ज्यादा हम अपने अपने मतलब पुरुस से जोल के रखते हैं उतना ज्यादा प्रकित पुरुस का अभेद मलब दोनों अपस में मिक्स हो जाते हैं तब ही तो मेरा जितना ज्यादा नीचे क्यों रूप करता जाएगा आधित तॉकि वह दोनों के दोनों की के बियोग से समस्या हल होती है और दोनों के संयोग से समस्या उत्वपन्न होई है। यहां वह वाला कांस्यप नहीं है जिसमें कहते है आत्मा से परमात्मा का मिलन होई। यहां प्रकित और पुरुस के मिलन से समस्या उत्वपन्न होई है। और प्रकित पुरुस भेद ज्ञान से यानि कि दोनों की अस्पश्चता कि यह यह है और यह यह दोनों एक नहीं है अलग अलग है दोनों में बहुत बढ़ा आंता इस ज्ञान से समस्या का समन्द तो तज्जा संसकारा संसकारों अन्य संसकार प्रबलता होती उससे अन्य सभी संसकार कौन से अन्य सभी संसकार यह वाले कि यह संसारी सब कुछ है मेरे पास यह है मेरे पास वह है उनका यहां निरोध कर देता है कौन प्रकित पुरुस भेद ज्यान और इससे उत्पन होने व और इसके बार तश्याप निरोधा सर्म निरोधात निर्वीजा समाधी इसका भी जब निरोध हो जाए इसका मतलब प्रकित पुरुस जो भेद ज्यान हुआ था जिसके लिए तने मेहनत की गई इसका भी जब निरोध हो जाता है तब निर्वीज समाधी इनी दोनों के बीच कि जो इसका नाम है धर्म में यानि की तज्जा संखारों अनिसंशकार प्रतबंदी यह आ गई अब उसके बाद क्या होगा यह कौन से इस्टेज है यह विवेक ख्यात की श्टेज अब इसके आध्यात धर्में समयादे सब्सक्राइब फिर आईए वहाई जो तसंख्या टू में भी जिस योगी का बैरागी हो जाता है कि उसको पूर्ण रूप से विवेग ख्यात से धर्म में जनामक समाधी प्राप्त होती तो आपने दो तरह के बैरागी पढ़ें प्रहले ही पादमें दो तरह के योग दो तरह के ब्रत्ति दो तरह के निरोध के साधन कौन कौन से अभ्यास और बैरागी परबैरागी और अपरबैरागी तो जो अपरबैरागी है उसके द्वारा क्लिष्ट व्रत्तियों का निरोध होता है और संप्रग्यात योग की प्राप्ति इस समय चित जिस व्रत्ति से युगत रहता है उस व्रत्ति का नाम है अक्लिष्ट व्रत्ति मेरे सब्दों को बहुत ज्ञान से सुनिएगा कि दो तरह के व्रहागि हैं बार की से भर्ति का निरोध हो करके समाध्व के प्राप्ति स्का उत्तर होगा अपर अपर आगी और प्र वाइराग Country Baldi होती है तो असंप्रज्यात समाधी तो यहां पर उसी बात को कह रहे है कि जब अक्लिष्ट व्रत्ति यानि कि विवेख ख्यात रूपी व्रत्ति उत्पन्न होती है और वह और उसके संस्कार ही चलते रहते हैं इस अवस्था का नाम है संप्रज्यात समाधि अब जब इस इस ज्यान से कौन से ज्यान से प्रकित पुरुष भेद ज्यान से भी बहरागी हो जाता है तब धर्मेग समाधि की प्राफ्त नेट में जो कолжещ न आएग我 और धर्मेग समाधि को लेख करके तुझादा जज्यादा समाधियों को लिख दिया और आडर को सेके, तो जो भी समाधि लिखी हो संपरग्यात, धर्म एक समाधि, आसंपरग्यासि, ऐसे आडर कर दिजिएगा, और संपरग्यात के वाडर आपको मालुमी, कायसा भी कर सकते हैं, उसको बीच में मिला दे, यनि कि निर्विः समाधि, और निर्विचार समाधी, अस्मिता समाधी, अनंद समाधी और फिर धर्मेक समाधी और फिर असंप्रग्याद समाधी तो ऐसे अगर मिक्स दरते हैं तो इतना याद रखिएगा कि जो अन्नी समाधियां अगर उनमें से कोई भी समाधी संप्रग्याद समाधी का देते हैं तो वो धर्मेग समाधी से पहले ही होगा। धर्मेग समाधी के बाद केवल असंप्रग्याद समाधी या निर्वीज समाधी या केवल समाधी ही आएगी। बाकी धर्मेग समाधी के बाद और कोई समाधी नहीं आएगी। घर्में समाधित के पहले संपरग्यात समानी जाएगी, और अगर संपरग्यात समाधि ना लिख करके उसके भेद लिब दिए गए जए तो झारो भेदको平 जोंगी तो अश्मित आजाएगी बाद में और वितर्क विचार अनन्दा अश्मित अगर समाधी कोई प्रकार आ गया है चारों आए या बीच में कहीं से कोई एक दिदिया गया तो यह समाधी का प्रकार हो जाएगा धर में समाधी से पहन और अगर निर्वीर समाधी का सब्द उसमें डाला जारा या असंपर्ग्णात योग कौले किया जारा है या कैवलिका किया गया किवल सब्द या कैवलि समाधी यह सबसे बाद के और iç workers म एक कैवल वह स्टेज है जिस स्टेज में के बाद कुछ नहीं बसका है कैवल मतलब विदावुद जैसे कहते हैं आप से कोई कुछे भाई आप अखेले साथ में कोई आए ने-ने केवल मैं केवल हूँ तो कैवल विकार्थ है पूरूस का प्रकित से अलग हो जाना है केवल हो जाना आए देख लीजिए आखरी सूद्र पुर्शार्थ सुन्यानाम गुणानाम प्रतिप्रसवा कैवल्यम सरूप प्रतिष्ठावा चित्त सक्त्र ये लाश्ट्र सुत्रहेप्सों पंचानले पुर्शार्थ सुन्यानाम पुर्शार्थ क्या हो गए सुन्य क्या पुर्शार्थ है दो पुर्शार्थ याद रखे यहां पर सांख और योग में मुख्य दो पुर्शार्थ मने गए कौन-कौन से भोग और अपवर्थ सामानित है भारतिय दर्शन में और भारतिय दॉसरी तरह जहाँ आप सेकंड कैप्टर में पढ़ते हो प्रक॥त पुरुस्त नगे कैने नों साथ ब्होग और अपवर्ग इन दो के उद्देश से ही प्रकित का पुरुस्य संयोग हुआ था। ये दोनों पुर्शार्थ पूरे हो गए। क्या भोग और अपवर्ग? पहले भोग हुआ और फिर योग हुआ। योग में क्या हुआ? भोग और उससे जुड़ी सारे व्रत्यों का निरोद हो गया. तो भोग भी पूरा हो गया और अपवर्ग भी पूरा हो गया. तो पुर्शार्थ सुन्या नाम, यानि कि जिस उद्देश से स्योग हुआ था, वह पुर्शार्थ को ने बिए? गुणा नाम, प्रतिप्रशवा, तब क्या होना चाहिए, आप बताई? अगर आप बाजार किसी सब्जी लेने गए और सब्जी लेने काम पूरा होगत क्या करेंगे बाजारों बैठे रहेंगे नो वापस गिनियम है किसी भी उद्देश से जो काम होता है उद्देश के पूर्ण होते ही वो उसे वापस आना पड़ता है मेंका को इंद्र ने भेजा विश्वामित्र की तपस्या बंग करने के लिए तपस्या उन्होंने भंग कर दी और फिर एक उससे बच्ची भी हो गई और मेंका उस बच्ची के मोह में भी व्याप्थ हो गई प्रक्रिवार बसा के रहना नहीं था तुम्हारा उद्देश था विश्वामित्र की तपस्या को भंग करने तपस्या भंग हो गई अब निकलो वहां से तो आना पड़ा उनको ठीक उसी प्रकार प्रकित पुरुस्ययोग से जो एवलेशन हुआ था जो प्रकित का विकास हुआ था महात अहिंकार मन जारा इंद्रियां पंच तनमात्रें पंच महावोतिये 24 तत्तों का पूरा जो पज़वार बना था उसका उद्देश क्या था भोग और उप्वर्ग पूरा हो गया तो गुणा नाम प्रकित प्रसवा सूत पही रहेगा अब गुणाओं का प्रसव जो हुआ था प्रसव मतलब उपर से नीचे क्यों यानि की कारण से कारी की उत्पत को कहते हैं प्रसव प्रसव का मर्थ वही है डेलेवरी जैसे जो फीमेल के लिए इस्तिमा प्रसव जाता कि प्रसव पीडा से बच्च्छी का जन्म और प्रसव का मतलब प्रकित से बुद्धी का उत्पन दुद्धी के प्रसव से अहंकार का इंकार के प्रसव से फिर पंच तन्मातराऊं के प्रसो से का Кरण्र की उत्पत्ति हो था इसको एसको एक औरुइक Dalam लिए इनका नाम है आधिर भाव व्रकित के तक्षार्द का आभिर भाव होना, यह 3-4 अनलोजी इस्तेमाल होती है, सब रटकर रखिये, नेट में कुछ मिंझे, गुणानाम, प्रत्प्रशव प्रत्प्रशव मतलब जहां से प्रत्प्रशव हुआ था उसे में वापस यादू इसको योग और दर्शन की भासा में प्रत्प्रशव एक भासा इसी का मतलब होता है तिरोब्हाव होना तिरो भाव होना, यानि की कारि का कारण में बिले हो, मैं रिपीट कर रहा हूँ, चुकि ये बड़े टेकनिकल दर्षन के सब्ढ ने, पहले मैंने कहा था, प्रसों में कारण से कारि का उत्पन होना, दूसरा, आभीर भाव, गुणों का आभीर भाव होना, यहां होगा तो तो हम किसमे जाएगा माप जाएगा तो पहला सब्ध हुआ पुरुषार्ट सुन्या ना मैंने पुरुषार्ट शुन्य हो गया उद्धिष्ट पुरा हो गया गुडानाम प्रतिप्रशवा तो सारे प्रकित्थत्त तो अपने में वापस चलेगे। तो चेतन-कौन ता जrans жд एक तो कौन था तो क्सित्त की सकति कॉन फार्षट पुरिष्ट को और अपने शुरूप में प्रतिष भी यहॿशु तो जब और उसको ग्यान जो रहा ठाह। किसे हो रहा था, वो हो रहा था चित्र से, यहां सब कुछ खतम, अब उसको ना तो पहले का कुछ ग्यान है ना वाद का, इसलिए असम प्रज्ञाद समाधी और कैवली के बारे में कोई रक्षान नहीं बताया गया, जो बतायागा हो यह बतायागा कि यह नहीं है, क्या है, य कुछ नहीं है, तो जो ज्यान था, वो सारा ज्यान यहां पर कुछ नहीं बचा, और संयोग, वियोग में कनवड हो गया, इसी का नाम कैवली है, ठीक है, तो आपका प्रस्ण में भी में लगा है, रह सारे कुशन और भी समाहित हो गया, अगर एक दो कुशन पीसको पूछन हो या जो हम बोले उसमें कुछ गोजन हो, तो आप लोग पूशन हो सकते हैं, अगर आपने बताया की प्रसव कारण से कार्याथपन होन या यह प्रसो गया, आदिर्भाव होना, अधिर्भाव होना भी और सर, देखिये, मैंने ये बताया, कि जब शुद की प्रकेत क्या है प्रकित त्रुगनातमत है और जो चीत त्रुगनातमत है और जो चीत त्रुगनातमत होगी उसमें सदयो परिवर्तन होना लगेगा आप प्रकित के धर्म समझेए प्रकित के केतने धर्म है प्रकित जड़ है प्रकित चंचल है प्रकित सक्रिय है प्रकित परिनामी है इसमनू लेकिन पुरुस निश्क्रिये है, प्रकित त्रिगुनात्मक है और पुरुस त्रिगुनातीत है, इसमें त्रिगुनात्मक कोई गुन नहीं है, प्रकित परिणामी है, उसमें सदयों परिवर्तन होता है, परिणाम होता है, पुरुस आपरिणामी है, कोई परिवर्तन ने हो प्रकित चंचल है पुरूज निस्क्रिय है चंचल नहीं है वो निस्क्रिय है तो यह क्या हो गया दोनों नित्य है यह समांता है इसलिए सांख दर्शन और योग दर्शन द्वैत वादी यहां पर यह अद्वैत वादी नहीं दर्शन द्वैत वादी यहां पर दो तक्तों है दोनों नित्य हैं नित्य का मतलब किसी का स्कृत कभी खतम नहीं होता है यहां समस्या संयोग होने से उत्पन होती है वियोग होने से खतम होती बस इतने हैं बाकि इसमें कोई यह नहीं है है कि कोई और किसी को इसका कारण प्रकित अपने आपने श्वतंत्र स्वतंत्र है और कुरुष में हो दोनों स्वतंत्र हैं धोनों परतन्त्र नहीं धोनों नितो लिखे कें दूसरी वाका मैं तो इस तो मैंने दोनों के डिफैंस ओर पुछ ये समानता बदाए अब प्लिक पुरुष का संयोग होता है उद्देश है पुरुषको भोग और अपवर करा चुकि जिसको अनभो होगा उसी को भोग अपवर होगा ना आप कोई निर्जीव लाठी है तो लाठी को काटने से दर्द नहीं होगा क्यों जड़ है वो लेकिन वही जब तना था किसी जीवित पेंड का अंस था तो काटने को उसको पीड़ा होगी तो भोग माफंप और पुरुष्टा है परकित के नहीं है परकित की माध्यम से हो रहा है तो दोनों के संयोग से चुकिक परकित ही त्रगु परिणाम के क्रम में ही तो इस पूरी प्रक्रिया को कौँ से प्रक्रिया जिसमें प्रक्रिया से एक, एक से दो, दो से तीन, तीन से चार जीजे उत्पन हो रही थी इस प्रक्रिया को क्या बोलते हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ इस प्रक्रिया को एक नाम कहते हैं कि प्रसौब होना इसी को दूसरी भासा में दूसरे तरीके से भी कहते हैं जिस्तों कहते हैं कारण से कारी का उत्पन इसी प्रक्रिया को दूसरी एक और तरीके से भी कहते हैं कि प्रकित में इन तत्तों का आविर्भाव हो लगाएं आविर्भाव, आविर्भाव को मतलग जैसे आप कहोगे, महले ये कोशन ऐसे बनाया जाए कि एहनकार से मन का होता है आविर्भाव, तिरोभाव, दोनों कुछ नहीं, तो उत्तर होगा ये आविर्भाव हो जाना, और मन का अहिंकार में विले हो जाना कहलाता है अविर्भाव, तिरोभाव, तो आप क्या कहोगे तिरोभाव, इसी क्वेश्चन को इतरे से और कही समझे, क्वेश्चन बनाया जाए मन का अहिंकार में विले हो जाना कहलाता है तिरोभाव होना, कारी का कारण में विले हो जान प्रते प्रसौव होना और लास्ट में विकलब हो गया सभी तो उत्तर होगा सही सभी चुकि यह एक ही प्रक्रिया के अलग-अलग तरीके से कहने के तरीके है तो आई होप समझ में आ गया होगा लुली बाई यसर अब जो बोला है वो ने शुचा लास्ट सेंटेंस जो बोला वो नहीं समझा फिर से वो लास्ट स्थी का सभी का से पहले ने ने सभी यह यह दोनों का एंसर सभी है यह जो कोश्चन बोला वो ने अच्छा अच्छा मैंने ये कहा कि एक क्वेस्टन हम आपको नोट करें नोट करें इसको नोट कर लिजे तब आप सुन जाए तो पुस्टन है मन का एहंकार में दिल्य होना कहलाता है डबल कॉलर अब नीचे विकल्ब लिखिए विकल्ब एक तिरोभाव होना नंबर दो प्रतिप्रशव होना काखा ये भी जोग जैसे भी लिखना हो कि थार्ड आप्शन कारी का कारण में बिलेव होना चौथा विकल्ब एंप तो इसका उत्तर होगा लास्ट वाला यानिकी सभी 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 मतलब तिरो बहाओ को बता देंगे तिरो भाव होता है जैसे माली यह कोई चीज प्रोडक्त होती है जैसे द्धागा है द्धागा का उदाने आने से वचके उदाने आगरेशन में से नहीं होता है इसी में समझी इसी में देशे प्रकित जो है प्रकित से 24 तत्य उत्पन होते हैं तो यह आडर आपको मालूम है प्रकित प्रकित से पहला तत्य उत्पन होता है उसका नाम है महत या बुद्धी और अगर यह आडर आपको नहीं मालूम है तो इसका मदलब आपकी पढ़ाई बहुत लाइथ है बहुत हल्की फिर तो जो मैंने बोला वादा सम्झम नहीं आया होगा फिर महत से दूसरा तत तत्य तत 5 होता है कि नत आएंगयर है और अहिकर से 16 रच्पन होते हैं कि इनको आपको याद करने करके तरीका अब ओर पाबार को जी सब्सभर है तो महतिय बद्धि महतिया बुद्धी से एहंकार और अहंकार से 16 रच्पन यह सांक्य लिखा रहा है बहुत अंत रहा हैOpen हो लेकिन आप संग करें जातार 유ग तो पेहिंकार से 16 16 पांच जहां है जहां दिरिया जो गयां प्रापत होता है तो तो अच्छा ना जानते हो भी लेगा थे दो अच्छा उसको आडर से लिखे, पिर लगल लिखना है तो सबसे पहले मन के बाद फिर कान यानि श्रोत ही उनको कहते हैं इसे हम सुनते हैं श्रोत के बाद फिर दूसरी ज्यान इंद्री है असपर्स तुचा तीशरी ज्यान इंद्री होगी फिर चक्चू आँख को चक्चू बोलते हैं उसके बाद तोती इंद्री होगी जीवा रसना जिसको बोलते हैं जीवा कर तो पहले निखा फिर पाँच ग्यान इंद्रिया लिखा फिर पाँच कर्म इंद्रिया लिखनों करें जिन से हम काम करते हैं इस चाहिए. प्रेट किसे जाता है वे इनको होता है इसको उससे ग्यान जाता है और ब्रेन जो आडर देता है तो किसको आता है कर्मेंद्रियों को आता है जिसे आप फंसर करते हैं कर्मेंद्रिया लिख लो हस्त पाद उपस्थ मलद्वार और मुह उससे खाने करते हैं कर्मेंद्रिया हो नहीं फिर पांच तर मात्राइं लिखो तर मात्राओं को पांच लिखो नंबर एक सब्द नंबर दो इस पर वायू वायू यह आडर है ऐसे तो आपको कहीं आगे पीशे मिलेगा लेकिन जो मैं लिखा रहा हूं आडर से लिखा रहा हूं तो पहली तनमात्रा उत्पन होती है सब्द दूसरी तनमात्रा इसके बच्चे पैदा होंगे तो वहां लिखना तो पहली तनमात्रा सब्द दूसरी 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 तनमात्रा स प्रोडक्शन नहीं होता है लेकिन पंच तरमात्राओं से फिर प्रोडट्शन होता है उनको सबसे पहले क्या लिखाता है एक सबसे क्या अपधन हुआ अकास दूसरा लिखाता आप समने वाई होрах है साइब दूसरा आपने जो तनमात्रा लिख थी जो 3डे लिखा था इस परिफ से qa तीसरी क्या लिखी थे आप उदर से बोली है जरा से तनमात्रा बोली रूप का अगनी उसके बाद कौन सी है रस रस का हो जाएगा जल जल गंद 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 का हो जाएगा प्रथिवी यह प्रथिवी जो है चोविश्वा तक तक तो है आप उपर से काउंट कर लें जरको चोविश नंबर प्यार रहा है प्रकित को एक महत को दो एंकार को तीन मन को चार फिर पांच ग्यान इंदिरियां छे साथ आठ नों दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंद्रा शोला सत्रा ठारा उन्नीस बीस टीस बाइस टेईस चोविश हो गया चोविश की नहीं कहीं अंतर तो नहीं आया सर एक थोड़ा सा कंफ्यूजन है सर सांख्य दर्शन और योग दर्शन यह 25 तत्व और 26 तत्व की बात कहीं कहीं देखिए कैसे अभी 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 बता देंगा अभी बता देंगा पहले जोबीस बुरे हो गए है किता और यह आधो जल्दी से 24 आपके इसमें तो पचीस या तेज तो नहीं हो रहे हैं मैं से जो तो यह जो प्रोड़क्शन हुआ इस ही को बोलते हैं आभिर बाग्व इस ही को बोलते हैं इसमें एक रिष्टा लिंग और लिंग अगी का भी जो प्रोड़क्ट हुआ वो क प्रकित किसी से उत्राप्न नहीं हो रही लेकिन महत क्या है लिंगी बीयर लिंगी किसका है प्रकित का और लिंग किसका है जो नीचे यानी एंकार एंकार क्या है इसको एक भासा में कहते हैं परकित और विक्रित विक्रित किसको कहते हैं जो उत्पन्य होता है तो प्रकित मुल तो एक ही ही है लेकिन महत क्या है प्रकित और विक्रित दोनों है ठीक है महत विक्रित किसका है प्रकित का विक्रित मतला विकार वो किसी से उत्पन हुआ है इसलिए उसे हम विक्रित कहते है किस से उत्पन हुआ है प्रकित से और वो खुद भी प्रकित है क्यों प्रकित है क्यों वो भी उत्पन कर किसको कर रहा है मन को कर रहा है कि अहिंकार से जो 16 तत्त हुए है उसमें तनमात्रा प्रकृत और विक्रित दोनों है लेकिन तनमात्रा के अत्रित मन पंच ग्यान इंदिने और पंच कर्में इंदिने यह 11 क्या है क्यों विक्रित है प्रकृत नहीं है लेकिन तनमात्रा अब वा ये किया है इनसे किसी का प्रोडर्शन नहीं हो रहा है शोंज में आगे चीजह ब से डबलमेंट की प्रकिरिया बोलते हैं प्रसों कि कारण से कारण से कारिक उत्पन होई जैसे कि पंच महाबूत है इनका कारण इसके कारण था कारण था कारण है प्रकित तो जब कारी से कारण की उत्पत्य होती है तो उसको बोलते हैं आविरभाव और जब कारी कारण में बिले होता है उसको बोलते हैं तुरोब यह ठीक है तो सांग की दर्शन में 25 तत्व मांगने गए हैं मुख्य तो दो ही तत्व हैं प्रकित और पुरुष लेकिन प्रकित के 24 मुख्य तत्व यह माने गए हैं तो इस तरह से 25 तत्व को माना गया है इसलिए इनकी संख्या टोटल हो गई 26 जब कि शांग की दर्शन में इसलिए को नहीं माना गया है हलाकि इस मामले में एक बहुत बड़ा विद्वानों में मतभेद हैं लेकिन फिर भी जो एक धारणा है जिस तरह से आप को सन पूछ रहे हैं और जो आपको एक्जाम में देना है उसके इसाप से उत्तर होगा यहीं होगा सांग के दर्शन के अनुशार 25 तक्तु कौन-कौन से 24 प्रकित के और एक पुरूष प्रकुरूष अपरे नामी है उसे कोई प्रोडक्शन होता नहीं वह बस जो है वही रहेगा तो टोटल संख्या हो गए 25 लेकिन जो योग दर्शन है इसके अनुशार फुल तत्तो की संख्या के दिनी है इसके अनुशार 24 प्रकित यही रहेंगे प्लस वन पुरूष प्लस वन इश्वार टोटल हो गए 26 बस इतना अंतर है कि बहुत अच्छा बंदाया सर क्योंकि धर्म में का बेद मुझे आज तक सब्सक्राइब ठीक है समाप्ति आ जाए क्या है कि एक पूश्चन और आप पूश सकते हैं कुछ हो तो कितना बज़िए दस बज़िए लंबा समय दिया आपने मैं तो मुझे लगता है कि बच्चे जो हैं सर वो प्रश्न पूछते ही जाएंगे लंबे समया इनके मस्तिष्क में जो है वो को बाते बनी हुई है और अभी शोर आंगे कि कैसे यह कार देंगे और कैसे निकालेंगे आप पर क्लास बहुत अच्छी थी, thank you sir. Thank you, Iksha. Thank you so much. ठीक है गुर्देव, आप से की हम लोगों की क्लास रेगुलर रखिये, please sir. नहीं तो हमें नहीं लगता हम निकाल पाएंगे. ठीक है, ठीक है, इसमेशे मैं बात करूँ ना. ठीक है गुर्देव, आप आराम कीज़े, आपको कलाध्यापन के लिए भी जाना. ठीक है, ठीक है, बहुत परणाम. परणाम, sir. दौनों, sir, को मेरा बहुत-बहुत परणाम. परणाम, sir.